नमस्कार नमस्कार दोस्तों मैं निकलेश जयन हिंदी छेस पेस इनचल पर आप सभी का हार देख में नकरता हूं दोस्तों भारत के अरजुन इरगासी ने पिछले दुनों एक कमाल का काम किया है पहले तो उन्होंने सार्जा मास्टर टॉर्णामेंट जीता शांदार कमबैक कि आपको याद होगा उसके बाद वो दोबई ओपन वी ऑल्मोस जीतने के करीब पहुंच गये थे खेर तीसरे स्थान पर रहे और अपनी रेटिंग में लगा था जो उन्होंने सुधार करना जारी रखा उसके बाद एशियन कंटिनेंटल चैंपनिशिप जो की समय कजाकि कजाकिस्तान में चल रही है वहां पर अर्जुन जो है उन्होंने जाने का निर्णे लिया अंतिम मौके पर बड़ी बात यह थी कि जब अर्जुन ने जाने का निर्णे लिया उस टोनमेंट तो यह बात तही थी कि अर्जुन जो है वह एक राउंड बाद ही पहुंचने व में जो है वो पहुंच गए है मतलब खिताब जीतने की और अब कदम बढ़ाना वो शुरू कर देंगा अब यहां पर एक ध्यान देने वाली बात यह है कि अरजुन इस टूर्ण में खेलने का एक ही उद्देश है अरजुन का कि एशियन कंटिनेंटल जीतो और फीडे वर्ल्ड कप के लिए अपना जगह जो है स्थान जो है वो पक्का करो हाला कि फीडे वर्ल्ड कप में एक चांस यह भी है कि अरजुन की रेटिंग 2700 के उपर है तो उनको वाइल्ड कार्ड एंट्री जो है वो मिल जाएगी वो कोई चूक जो है वो अपनी तरफ से रखना नहीं चाहते तो एम हाई है इस खिलाड़ी के और शानदार विदिच 2715 पर है हरी किष्णा 277 पर है रेटिंग सब लोग बढ़ा रहे हैं बट फिलहाल इंडिया नंबर 3 हो गए है अरजुन इरकासी एक बार फिर से तो आई देखते हैं आज का मुकाबला काफी इंट्रस्टिंग था काले मौरों से खेल रहे थे यह मैच अरजुन इ खेलते हैं डी सिक्स लाइन ओके डी सिक्स का फंडा बहुत ही क्लियर होता है कि आप चाहँ जब चाहों इसको मार दो नाइट अब हमें कोई टेंशन नहीं यहां पर एफाइप के पॉन का कैसल किया यहां पर वाइट नहीं आजित सामन ने आजित सामन भारत के बहुत ही ट हफाइब जो है उनकी पसंदीदा मुवस में से एक है वरियेशन कहीं से भी कोई भी निकाल दीजिए अब यहां पर क्यों है खेला जाता है अब यहां पर प्रॉब्लम कैसा होता है कि अगर वाइट हटा नहीं सकते क्योंकि कुई एच फोर के बाद गेम खतम हो जाएगा त तो या तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा HG4 के बाद नाइट को वहीं स्टेबल रखना पड़ेगा और D3 बगरे खेलना पड़ेगा तो अगर वाइट मारता है GF3, QF3, QH4, QH3, मेट रोकने के लिए QH3, GH3, रोक ह3 के बाद ब्लैक जो है वो पॉन अप पोजिशन गेम में आता है जो कि black के लिए favor करती है इसी लिए h5 पे जो है white जो है वो g4 के bishop को नहीं मारता है तो इन्हों नहीं यहाँ पर क्या खेला इन्हों ने खेला bishop into c6 यह खेला जाता है bc6 और database में जो है विक्टर बोलोगन ने खेला है जीते हैं एरनिस्ट इनर्केव जो की बहुत ही एक प्लेयर है बढ़िया प्लेयर है 2700 के प्लेयर रहे हैं उन्होंने जीता है तो काफी सारे लोगों ने white पीसे से इस position को भी जीता है क्योंकि इसके बाद भी जो वरीशन आए पोजिशन आएगे जैसे इसमें white कंटीनू कैसे करता है white बुलता है ठीक है आपका bishop रखाया जीफोर पर हम उसको नहीं मार रहा है हम अपना पोजिशन ओपन करना शुरू करते हैं d4 यहाप ब्लैक को डिसाइड करना पड़ता है यहाँ तक जो पूरा मैच है वह आदित सामत ने बहुत ही परफेक्ट खेला है और यहाँ पर वाइट स्लाइड बेटर है क्योंकि अगर आप देखो तो अभी ब्लैक का भी डेवलोपमेंट जो है वह कंप्रीट तो हुआ नहीं पीसेस तो सारे अंदर है ठीक है और d4 का प जरूर रहती है क्योंकि G6 होगा विशफ G7 आएगा इस डियागनल पर प्रेशर रहेगा यह रुक से थोड़ी एक्टिविटी रहेगी नाइट C5 जाएगा तो एक्टिविटी रहती है यहाँ पर ब्लैक के पास और शायद इसी लिए आदित को लगा कि नहीं से एंड गेम और भटक गए यहाँ पर आदित्या यहाँ पर वो QA4 खेल सकते थे आइडिया आप D4 के pawn पर लगातार जो है प्रेशर रखिए C5 अभी खेला नहीं जा सकता विकॉस यह पिनिंग है तो ब्लैक को अब यह बिशफ तो निकाल लाई है तो ब्लैक का वैसे भी आइडिया G5 क के खेलने के लिए लेकिन यहाँ पर क्या हुआ आदित थोड़ा भटक गए वो QB7 आगा और मिरे खाल से यह जो महत्वा कांच्छा है यही उनको ले डूबी बाद में क्योंकि Queen जो है वो outside the board चला गया suddenly आपने D4 का pawn भी recover नहीं किया और अभी भी आपकी pieces अंदर रखें औ और ब्लैक को थोड़ा underestimate कर गए क्योंकि आफ्टर रुक डिए अगर आप देखो तो ब्लैक बोले ठीक है आप यह पॉन भी मार लेजे बट आफ्टर जी फाइब यह पोजिशन बहुत critical हो रही है क्योंकि Queen आउटसाइड है गेम में रुक सेंट्रल पर राजा थोड़ा अक अर्जुन ने कर दिया उसके बाद जी फोर आता है और आप पोजिशन को compare करोगे तो आप खुद देखोगे कि यह पीसेज जो है वाइट के अप एक तो क्वीन थोड़ा किनारे पड़ा हुए और राजा थोड़ा अकेला पड़ रहा है थोड़ा काफी अकेला पड़ रहा था तो उनको एसास हुआ वो कुईन भी थरी वापस गए तो नाव कुईन एच फोर आइटिंग मेरे साब से यहां पर लास्ट चांस था कुईन जी थरी रखना चाहिए था कुईन जी थरी क्योंकि ब्लैक अग्रे से हो रहा था और बिशप जी सेवन ये गेम चलेगा बट आप बिशप E3 रखके भी गेम ब्लैक थोड़ा स्लाइट बेटर जरूर रेस पोजिशन में क्योंकि थोड़ा उसके पास चांसे रहते हैं D4 का पॉन भी है F5 भी आ रहा यहां पर बट ये खेला जाना चाहिए था खेर उन्होंने यहां पर डेवलोप्मेंट किया उनको ल कि मुझे ऐसा लगा कि आदित ने डिफेंस बहुत अच्छे से नहीं किया यहां पर जी एस त्री जीए थरी खेला उन्होंने कुई जीफ हो रहा है उन्होंने खेला यहां पर नाइट एफवन विद आईडिया आइडिया और यह को हटना पड़ेगा बट पॉइंट यहां कितना फायदा हुआ यहां पर अर्जुन ने जब एफवाइब खेला तो वह वह बहुत ही आमेजिंग पोजीशन थी कि राजा सेंटर पर रखा हुआ है और वह एफवाइब खेल रहे थे यह पर रुक एवन खेला उन्होंने एफ़ोर को कवर करते हुए तो कैसल कर लिया जो इन्हें फाइनली लास्ट मोमेंट पर नाइट एच्टू पर कुइन जी सिक्स आए या पर बिशप फूर वह ऐसा लगा कि आदे तो को लगा कि भाई अब सबसे पहले पीस निकाल और उन्होंने वही किया बट एफी फूर कुइनी फूर कुइनी फूर रुक की फूर यह जो एंड गेम आया इस पर आफ्टर नाइट डी फाइब जो ब्लैक के पास एक्टिविटी थी वह बहुत ज्यादा थी तो इन्होंने अब देखे बिशप मर रहा तो पहले बिशप पॉन भी जा सकता है तो बिशप डी टू पीछे की चाह ना रुग भी एट अब अट एक्टिव रुख था वाइट का तो कहते हैं कि एक्टिव पीस जो भी जैसी कम एक्टिव पीस हों तो जो सबसे एक्टिव उसको एक्शेंज कर दो रुकी एट रुकी एट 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 एंडन उन्हें नाइट फ्री खेला बट इसके बाद वह यहां पर चूक गए समझने मे उन्हें डिरेक्ली वो पॉंड डिफेंड किया उन्हें उन्हें खेला किंग जी टू तो नाव बिशब डी फॉर पॉंड मार लिए अभी एफ्टू मर रहा है तो नाइट फ्री वापस गए और अरजुन ने फिनिश बड़ा ही शांदार किया उन्हें मारा बिशब और रुक इन्ट फ्री के बाद ही पॉजिशन विनिंग है बहुत सारे पॉन है तो बिशब बीटू उन्होंने खेला यहां पर बिशब एच्सिक लेकर का अटैक किया अरजुन ने बिशब जी से एक्शेंज कर दिया और यह जो नाइट रुक एंड गेम है इतने ज्यादा पॉन ब्लैक के पास है यह पॉजिशन में कहीं से कभी कोई शक था नहीं कि अरजुन को कोई प्रॉब्लम होगी और एंड गीम देरे देरे जला ब्लैक वाइट ने थोड़ा प्रेशर किया अरजुन के पॉन जो पास पॉन थे वो इतना तेजी से आगे निकल रहे थे कि कह प्रेश काउंटर प्ले लेने के कोशिश कर रहे थे अधित सामन बट अरजुन चुप चाप जो है अपना पीस निकाल के ले गए यहां पर एटू के बाद यहां पर रखा और बीटू के बाद रिजाइन कर दिया यहां पर अधित सामन ने तो अरजुन का कमाल का गेम था पूरा गेम देखिए तो काफी अग्रेसिव जरूर इसमें आधित का भी योगदान था कि थोड़ा कुईन भी सेवन को लेकर थोड़ा बटक गए थे और उसके बाद तो अरजुन ने खेर कोई मौका दिया ने तो जब फिनिश अरजुन का इसके साथ अरजुन पांच रहे हैं क्योंकि पहला राउंड तो खेले नहीं थे देखते हैं कि क्या अरजुन एशियन कंटिनेंटल चैम्पेंशिप जो है वो जीत पाते हैं और इस टोनामेंट पर अरजुन की प्रदर्शन पर हमारी निगाहें जो है वो बनी रहेंगे तो अपना ध्यान रखे दोस् लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूले तैने बात दोस्तों